ये किस्सा है WWII का, जब एक व्यक्ति जिसका नाम ग्लैंडवर माइकल था, उसके पास ना तो रहने को घर था और ना ही कोई काम धंधा। उसे दो वक्त का खाना तक नसीब नहीं था। ऊपर से 1943 की वो सर्द भरी रातें, उससे ये सब अब बर्दाश्त नहीं हुआ तो उसने चूहे मारने वाली दवा खाकर सुसाइड कर लिया। उधर एलाइड्स पावर को जीतने के लिए Sicily आइलैंड पर कब्जा होना बहुत ज़रूरी था, क्योंकि एलाइड का कब्जा यहाँ हो जाता तो भूमध्य सागर पर इनका ही कंट्रोल हो जाता, जिससे इनके जहाज इस इलाके से होते हुए पूरे यूरोप में जा सकते थे। लेकिन सबसे बड़ी दिक्कत ये थी कि यहाँ Axis powers बहुत मजबूत पोजीशन में था। इसे जीतने के लिए इस पर से उनका ध्यान भटकाना बहुत ज़रूरी था, इसलिए लॉन्च किया गया opration mincemeat को। इसमें ज़रूरत थी एक ऐसे डेथ बॉडी की जो एक सोल्जर्स की तरह लगे, और इसके लिए ग्लैंडवर माइकल को सिलेक्ट किया जाता है। उसे इंग्लैंड के रॉयल मरीन के एक सोल्जर का ड्रेस पहनाया जाता है और नाम दिया जाता है विलियम मार्टिन। उसके जेब में ब्रिटेन जानबूझकर एक चिट्ठी डाल देता है जिसमें दो जनरल्स के बातचीत को लिखा गया था। इस चिट्ठी में यह दिखाया जाता है कि एलाइड पावर Greece और Sardinia पर हमला करने वाले हैं। प्लान के अनुसार इस बॉडी को Spain के दक्षिणी तट पर बहा दिया जाता है, जिससे लगे कि इसकी मौत पानी में डूबकर हुई है। ये डेथ बॉडी Spain के एक मछुआरन को मिलता है, जिसके बाद ये वहां की सरकार तक पहुंचता है। एलाइड्स का ये प्लान काम कर गया था। hitlar मुसोलिनी को समझाता है कि Greece, Sardinia और कॉर्सिका को बचाना कितना ज़रूरी है, और जैसा कि मित्र देश चाहते थे, Sicily आइलैंड से hitlar भारी संख्या में वेपन्स और सोल्जर्स को Greece की तरफ भेज देता है और इस आइलैंड से hitlar की पकड़ कमजोर हो जाती है। इसके बाद मित्र राष्ट्र इस आइलैंड को जीत लेते हैं। यहाँ पकड़ बनने से वो इटली को भी जीत लेते हैं। इटली का सरेंडर इनके लिए बड़ी जीत साबित होती है।